तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं rwanda बिल के बारे में। तो अगर आप अभी असाइलम का पार्ट हो या फिर आपने अपना वीज़ा ओवरस्टे कर लिया है, बेसिकली आपका जो वीज़ा था वो एक्सपायर कर चुका है और आप इलीगली अब uk में रह रहे हो, तो क्या आप एलिजिबल हो rwanda प्लान के लिए या नहीं? क्या आपको डिपोर्ट किया जा सकता है rwanda या नहीं? और अगर रिपोर्ट किया जा रहा है तो क्या प्रोसेस फॉलो किया जाएगा? ये सारी चीज़ें मैं आज के वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। Hello and welcome back. My name is Twinkle and you are watching me on my YouTube channel Indian Couple in England. तो सबसे पहले ये जानते हैं कि rwanda का जो बिल है, rwanda का जो प्लान है वो क्या है। तो uk में जितने इलीगल माइग्रेंट्स आते हैं, किसी भी रास्ते से आते हैं, चाहे बोट से आते हैं या इलीगली किसी भी और तरीके से आते हैं, या जो लोग अपने वीज़ा को ओवरस्टे कर जाते हैं, बेसिकली जब उनका वीज़ा एक्सपायर हो जाता है फिर भी वो uk में रहते हैं, तो ऐसे इलीगल माइग्रेंट्स को असाइलम में डाला जाता है। असाइलम में जो लोग रहते हैं, जो इलीगल माइग्रेंट्स होते हैं, उनका केस चलता है कोर्ट के साथ, और अगर उनका केस उनके फेवर में जाता है तो उनको यहाँ uk में रहने दिया जाता है, अदरवाइज उनको वापस भेजा जाता है। तो सपोज आपका केस चल रहा था असाइलम में और आपका जो, जो वर्डिक्ट है वो आपके अगेंस्ट आता है, तो आपको डिपोर्ट किया जा सकता है to Rwanda. Basically Rwanda is a third safe country जहाँ पे जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं uk के उनको भेजा जाएगा। उनको वहाँ पे rwanda में या तो वो सिटीजनशिप ले सकते हैं rwanda की, या वो वहीं पे स्टे कर सकते हैं, काम कर सकते हैं, या फिर वो rwanda से किसी और तीसरी कंट्री में भी जा सकते हैं। बट बेसिकली कभी वो वापस uk नहीं आ पाएंगे, कभी वो uk की सिटीजनशिप के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो rwanda का बिल बेसिकली सुप्रीम कोर्ट में पास कर दिया गया है, उसको लॉ बना दिया है, उसको पॉलिसी बना दी है, बट अभी तक कोई भी फ्लाइट्स uk से rwanda नहीं गई है माइग्रेंट्स को लेकर। फोर्थ ऑफ जुलाई 2024 को uk में इलेक्शंस हैं, जब तक वो नहीं हो जाते तब तक कोई भी फ्लाइट rwanda के लिए नहीं जाएगी, ऐसा क्लेम किया है ऋषि सुनक ने। अब ये जो पूरा rwanda का प्लान है, जो rwanda का बिल ड्राफ्ट किया गया है, ये पूरा कंजर्वेटिव पार्टी ने किया है। तो अगर कंजर्वेटिव पार्टी फिर से आती है uk में पावर में, uk से बहुत सारे इलीगल जो माइग्रेंट्स हैं वो rwanda भेजे जाएंगे। बट अगर लेबर पार्टी आती है पावर में तो rwanda का प्लान हटाया जा सकता है, rwanda को प्लान को कभी इंप्लीमेंट नहीं किया जाएगा। तो अब देख लेते हैं कि कौन से लोग हैं जो rwanda प्लान के लिए एलिजिबल हैं, मतलब किसको भेजा जा सकता है rwanda और किसको नहीं भेजा जा सकता है। तो rwanda प्लान के लिए एलिजिबल होने के लिए सबसे पहला जो क्राइटेरिया है वो ये है कि आप होने चाहिए असाइलम का पार्ट। अगर आफ्टर फर्स्ट ऑफ जनवरी 2024 आपने असाइलम ज्वाइन किया है, आप असाइलम का पार्ट बने हैं तब से, तो आप rwanda प्लान के लिए एलिजिबल हैं। मतलब हो सकता है HOME OFFICE की लिस्ट में आपका भी नाम हो। सेकंड जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है rwanda प्लान के लिए, उसमें ये है कि आपके ऊपर कोई भी माइनर डिपेंडेंट्स नहीं होने चाहिए, मतलब आप एक यंग अडल्ट होने चाहिए जिसके कोई 18 साल से कम के बच्चे नहीं हैं। तो अगर आपके पास 18 साल से कम के बच्चे हैं, नो uh, मैटर आपने असाइलम में का पार्ट हो या नहीं, या फिर आप असाइलम आपने 2022 के बाद ज्वाइन किया है या नहीं, आपको rwanda प्लान के लिए आप एलिजिबल नहीं हो, क्योंकि बच्चों को ये लोग नहीं भेजेंगे rwanda, ये सिर्फ 18 इयर्स एंड अबव है, उनके ऊपर ही ये rwanda प्लान अप्लाई हो पाएगा। और जो लोग अपने वीज़ा से ओवर स्टे कर गए हैं, मतलब सपोज आप टूरिस्ट वीज़ा पे uk में आए थे, छः महीने बाद आपका वीज़ा एक्सपायर हो गया, आपने रिन्यू नहीं करवाया और तब से आप uk में ही हो, इलीगली आप uk में रह रहे हो, बट अगर आपने असाइलम के लिए अप्लाई नहीं किया है तो आप rwanda प्लान के लिए भी एलिजिबल नहीं हो। अब बात कर लेते हैं rwanda भेजने के प्रोसेस की। तो अगर HOME OFFICE ऐसे डिसाइड करती है कि आपको rwanda भेजा जाना है, आप उस लिस्ट में हो, आपका नाम उस लिस्ट में है, तो आपको सबसे पहले आएगा एक लेटर ऑफ इंटेंट। तो लेटर ऑफ इंटेंट में बेसिकली HOME OFFICE ये, अ, स्टेट करेगी कि आप, अ, को आपका जो इमिग्रेशन स्टेटस है वो वैलिड नहीं है और आपको rwanda भेजा जा रहा है, ये उसमें वो अपना कंसर्न दिखाएगी, अपना इंटेंट दिखाएगी। अब अगर आपको लेटर ऑफ इंटेंट आता है, इसका ये मतलब भी नहीं है कि आपको, अ, rwanda भेजा ही जाएगा, आप उसको अपोज भी कर सकते हो। बट अगर आप उसको अपोज नहीं करते हो और अगर ये प्लान कंफर्म होता है तो आपको एक सेकेंड नोटिस आएगी जिसमें ये, अ, HOME OFFICE का ये वर्डिक्ट होगा कि आपको फाइनली इस, इस डेट को आपको rwanda भेजा जाएगा। अब अगर आपको ऐसा लेटर ऑफ इंटेंट आता है तो आप क्या कर सकते हो? अगर आपको सबसे पहला लेटर ऑफ इंटेंट आता है और आपको ये बोला जाता है कि आपको rwanda भेजा जा रहा है, तो आपको सबसे पहला जो काम करना है वो है आपको एक सॉलिसिटर अपॉइंट करना है अपने लिए। आपका सॉलिसिटर आपके केस को समझेगा और वो इस जो HOME OFFICE का डिसीजन है उसको ऑन सर्टेन बेसिस चैलेंज भी कर सकता है। बट इन एनी सिचुएशन आपके पास एक इमिग्रेशन सॉलिसिटर होना चाहिए uk में जो आपके केस को डिफेंड कर सके। सो जनरली जो असाइलम में लोग होते हैं उनको HOME OFFICE रिपोर्ट करने के लिए बोला जाता है from time to time. But अगर आपको ऐसा लेटर ऑफ इंटेंट आ चुका है तो उसके बाद आप HOME OFFICE को रिपोर्ट करने से पहले मेक श्योर कि आपके पास एक सॉलिसिटर हो before going to any such appointments, जिससे आपके सॉलिसिटर को आइडिया हो कि आपका अपॉइंटमेंट है इस डेट को। Generally it's not the process कि HOME OFFICE आपको डिटेन कर ले वहाँ पे, but there can be situations जहाँ पे आप अपॉइंटमेंट के लिए अपने जाते हो, आपको already letter of intent, uh, HOME OFFICE भेज चुकी है, तो आपको वहाँ पे अपने अपॉइंटमेंट के टाइम पे ही वो आपको डिटेन कर सकती है और डिटेंशन सेंटर भेज सकती है। तो इस सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप अपने अपॉइंटमेंट से पहले एक सॉलिसिटर को, अ, आप अपॉइंट कर लीजिए अपने लिए और उनको अप टू डेट रखिए कि आपके अपॉइंटमेंट्स HOME OFFICE के साथ कब कब है। ऑल्सो हैव समवन, चाहे वो कोई फ्रेंड हो या फिर कोई फैमिली मेम्बर हो, उनको भी आप अप टू डेट रखिए अपने अपॉइंटमेंट के साथ कि आपका अपॉइंटमेंट इस इस डेट को है, कि अगर आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग रहा है या फिर आपको अगर HOME OFFICE प्लान करता है डिटेंशन सेंटर भेजने के लिए, तो वो फ्रेंड या आपका कोई भी फैमिली मेम्बर वो आपके सॉलिसिटर को कॉल कर पाए। So these are the things that you should be prepared for अगर आप rwanda प्लान के एलिजिबिलिटी को मीट करते हैं तो। तो होपफुली आज का वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर rwanda प्लान से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट सेक्शन में, अ, पूछ सकते हैं, या फिर आप हमें इंस्टाग्राम हैंडल पे भी हमारे रीच कर सकते हैं हमें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय।